ये जो लैपटॉप आप देख रहे हो ये Asus का लैपटॉप है, model number A540S। Customer का कहना है कि ये स्टार्ट नहीं होता, मतलब ऑन नहीं हो रहा है। तो आज हम इसको रिपेयर करेंगे, देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीप और आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल Techno Puraan में। तो चलिए सबसे पहले इसको ओपन करते हैं। Always use professional tool to open laptop and mobile, क्योंकि इनका जो स्क्रू होता है ना उसको ख़राब होने का बहुत ही मतलब चांसेस ज़्यादा होता है, वो बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है। ध्यान से खोलें सारा स्क्रू एंड ध्यान दें। मेरे पिताजी का कहना है कि जब भी आप कोई इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस या कुछ भी खोलते हो तो जो स्क्रू आपने सबसे पहले खोला है वो स्क्रू सबसे आखिरी में लगेगा, ठीक है। मुझे तो एक्सपीरियंस है, सो उतना दिक्कत नहीं होता। मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद बस ये है कि आप छोटे-छोटे रिपेयरिंग जो होता है वो खुद से कर सकते हो, अगर थोड़ा सा भी इंटरेस्ट है तो। खोलते टाइम कभी भी जोर ज़बरदस्ती नहीं करें, क्योंकि हो सकता है कोई स्क्रू रह गया हो एंड डिफरेंट मॉडल्स जो होते हैं लैपटॉप का और या डिफरेंट मैन्युफैक्चरर uh, का जो भी लैपटॉप होता है उसको खोलने का जो तरीका होता है वो अलग-अलग होता है, ये नहीं कि सब ए, एक ही जैसा खुलता है। तो ध्यान से खोले। कभी-कभी क्या होता है कि स्क्रू ना भी हो तो कोई कनेक्टिविटी हो वायर का तो उससे प्रॉब्लम होगा। वैसे इसको ओपन करने के लिए लैपटॉप ओपनर भी मिलता है, मेरे पास एक्चुअली है नहीं, मैं कार्ड का इस्तेमाल कर रहा हूँ, डेबिट कार्ड का। जो ओपनर होता है वो फ्लेक्सिबल स्टील का होता है। इस मॉडल का ऊपर का हिस्सा खुलता है, आप देख सकते हो, जिसके साथ कीबोर्ड एंड टच पैड भी खुलेगा, मतलब उसी में अटैच है। सो, इनके वायर्स जो होते हैं वो बोर्ड पे कनेक्टेड, मैं बोल रहा था कुछ देर पहले ही। अब देखो इसका जो वायर्स होता है वो बोर्ड पे कनेक्टेड होता है, तो ध्यान से इसको खोलना पड़ता है। जैसे पता चले कि आप अगर जोर से या थोड़ा सा स्पीड में खोले इसको तो जो कीबोर्ड का जो वायर है वो कट सकता है, तुरंत एकदम ना खींचे उसको। आप देख सकते हो ये ओपन हो चुका है। ये इसका बोर्ड है, motherboard, fan, speaker, CD, DVD, HDD, battery सब दिखने लगा है। तो अब normal toothbrush and piece of cloth से क्लीन करेंगे पूरा इसको। अगर आपके पास पेंट ब्रश है तो वो बहुत अच्छा होता है, टूथब्रश से उतना साफ नहीं होता, बट पेंट, पेंट ब्रश जो होता है ना आपका, जिसमें पेंटिंग होता है घर वगैरह में, ग्रिल में या लोहे में, वो वाला जो ब्रश होता है उससे बहुत अच्छा साफ होगा, ठीक है। तो वो अगर आपके पास है तो वो बेटर है। सबसे पहले मैं ऐसे ही साफ करूंगा, then I will open C D D V D and H D D. ये रहा HDD जो कि सीगेट का है, पाँच सौ जी बी, एंड ये रहा सी डी डी वी डी। इसको मैं पीस ऑफ क्लोथ से साफ़ कर लेता हूँ और जहाँ पे ये लगा हुआ है वहाँ भी साफ़ कर लेता हूँ। अब मैं फ़ैन को क्लीन करूँगा, ठीक है, जो कि कोई भी लैपटॉप या कंप्यूटर का जब सर्विसिंग होता है तो एक इम्पॉर्टेंट हिस्सा है ये। मतलब अगर किसी भी डेस्कटॉप या लैपटॉप को आ, का सर्विस आप आ, करवा रहे हैं कहीं बाहर से भी तो जो उसका cooling system होता है उसको साफ़ करना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। क्योंकि क्या होता है कि मोस्ट ऑफ द टाइम ऐसा होता है कि अगर आपका सिस्टम पोस्ट यानी power on self test pass कर चुका है, मतलब कोई भी कंटिन्यू बीप नहीं आ रहा है, जैसे बीप का एक साउंड आता है सिस्टम को स्टार्ट करने के बाद, यानी सब हार्डवेयर ठीक हो सकता है, मतलब ठीक ही होगा क्योंकि बीप नहीं दिया, इसका मतलब ठीक है। एंड इसके बावजूद सिस्टम बूट नहीं कर रहा है, या स्टार्ट होके ऑफ हो जा रहा है, या बार बार स्टार्ट एंड शट डाउन हो रहा है और मैसेज दे रहा है ओवर हीटिंग का, मतलब आपके कंप्यूटर में सीपीयू cooling system ठीक ढंग से काम नहीं कर रहा है। इसीलिए मैं बोल रहा हूँ ये कि कोई भी सर्विस जब होता है, चाहे वो डेस्कटॉप हो चाहे वो लैपटॉप हो, तो cooling system उसका अच्छे से साफ़ करना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि बहुत सारा जो प्रॉब्लम है इसी से ही सॉल्व हो जाता है कि सिस्टम नहीं स्टार्ट हो रहा है। तो फ़ैन को अच्छे से खोलेंगे, साफ़ करेंगे एंड यहीं पे आप देखें इसका जो डब्ल्यू लैन कार्ड है वो भी लगा हुआ है, तो उसको भी हम खोल लेंगे। डब्ल्यू लैन का जो कॉपर का जो पार्ट है उसको क्लीन करने के लिए हम लोग नॉर्मल जो रबर होता है इरेजर, उसका इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। जैसे कि डेस्कटॉप में हम लोग रैम साफ करते हैं तो उसमें भी सेम यही रबर का इस्तेमाल करते हैं रैम को साफ करने के लिए, ठीक है, या फिर ग्राफिक कार्ड हो या कोई और पेरिफेरल कार्ड हो, ठीक है। अब बोर्ड को क्लीन करेंगे, डिस्प्ले वायर कनेक्टिविटी को चेक करते हुए बाकी चीज़ों को भी ध्यान से देखेंगे। नाउ अब जैसे जैसे खोला था वैसे वैसे ही लगाएंगे। मैं चाहता तो बोर्ड भी खोल सकता था, बट इसकी ज़रूरत मुझे नहीं लगी, इसीलिए मैंने नहीं खोला, क्योंकि ज़्यादा डस्टिंग नहीं है तो बोर्ड तो सही होगा। नाउ डब्ल्यू लैन को इंस्टॉल करेंगे। इसके वायर जो होते हैं ना, डब्ल्यू लैन का जो पिन वाला वायर होता है उसको ध्यान से लगाएं, कहीं पिन टेढ़ा मेढ़ा ना हो जाए। बहुत छोटा सा पिन होता है एकदम। So my fan and W LAN is installed. अब H D D and C D D V D install करेंगे। वैसे इन दोनों का ज़माना जो है धीरे धीरे चला ही गया है। H D D is replaced by S D D and C D D V D is replaced by internet services. So ये भी इंस्टॉल हो गया। नाउ थोड़ा कीबोर्ड को भी साफ कर लेते हैं एंड uh, इसको कनेक्ट करेंगे बोर्ड से। सो, सब फिट हो गया है। Let me check कि अब बूट हो रहा है कि नहीं। तो आप देख सकते हैं कि लैपटॉप बूट हो रहा है। इसका मतलब समझे आप कि नॉर्मल इनमें डस्टिंग का प्रॉब्लम था केवल बस। अगर यही आप मार्केट से करवाने जाते हैं तो आपको जो है केवल लैपटॉप खोलने का पाँच सौ रुपये ले लेता है और उसके बाद आपको कुछ भी बोलता है कि जैसे सर इसमें कोई बोर्ड में प्रॉब्लम था तो बारह सौ रुपये लग जाएगा, या डिस्प्ले में प्रॉब्लम था, डिस्प्ले केबल का जो कीमत होता है वो बारह सौ रुपये होता है, साढ़े छः सॉरी आठ से आठ सौ से बारह सौ के बीच में आता है। उसके बाद मदरबोर्ड बनाने का हज़ार रुपये से स्टार्ट होता है, हज़ार से लेके दो हज़ार, तीन हज़ार उसके ऊपर ही जाता है। तो जो छोटे मोटे जो रिपेयर होता है आप अपने घर में ही कर सकते हो, यही मेरा मकसद था बस। सिस्टम को स्टार्ट होने देते हैं। ये रहा विंडोज़ एट एंड इसका होम मेनू डिस्प्ले। लगता है इसका keyboard as well as touch pad काम नहीं कर रहा है, सो एक्सटर्नल माउस का मैं यूज़ करूँगा। And let me open it again and check the touch pad wire. एक बार मैं इसका जो टच पैड वायर है मैं उसको देख लेता हूँ क्या प्रॉब्लम है इसमें। आ, मैंने बहुत कोशिश किया, देख लिया, बट टच पैड काम नहीं कर रहा है, मतलब टच पैड जो है वो ख़राब है। मैंने जो भी टच पैड के वायर के साथ किया वो प्रोफेशनल है। आप अगर आप ये सब चीज़ें करेंगे तो दिक्कत हो जाएगा आपको, अगर पहली बार कर रहे हैं तो एक्सपीरियंस हो जाएगा तो आप कर सकते हो ये चीज़। तो आप अगर ये एक चीज़ कर रहे हो तो अपने रिस्क पे करें, ठीक है। अब मैं कीबोर्ड चेक कर लेता हूँ। इसके लिए आ, मुझे इंटरनेट कनेक्टिविटी देना होगा क्योंकि ये ऑनलाइन चेक होगा, ठीक है। बहुत सारा वेबसाइट है जो फ्री में कीबोर्ड चेक करना अलाउ करता है। तो ये रहा एक वेबसाइट और ये मैं चेक करता हूँ तो पता चल रहा है कि इनके कीबोर्ड में भी शॉर्टिंग है, बहुत सारा की जो है वो काम नहीं कर रहा है और शॉर्ट भी कर रहा है अंदर से, ठीक है। ये देखिए इसमें जो जो कीज़ हाईलाइट नहीं हुआ है उसमें प्रॉब्लम है, जो ब्लू कलर का हो गया है वो ठीक है, यानी कीबोर्ड भी रिप्लेस होगा। इस तरीके से आप छोटे-छोटे रिपेयर खुद से कर सकते हो घर पे ही। होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।